तो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप एफर्ट यूआरएल को रिव्यू पोस्ट में चेंज कर कर प्रमोट कर सकते हैं। दोस्तों आज के मेथड को मैंने थ्री स्टेप्स में डिवाइड किया है। तो स्टेप नंबर वन में आपको एक एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करना है। स्टेप नंबर टू में आपको अपने एफिलिएट प्रोडक्ट के लिए एक रिव्यू आर्टिकल क्रिएट करना है। मैं आपको अपना पर्सनल तरीका बताऊंगा कि मैं कैसे रिव्यूज़ आर्टिकल्स क्रिएट करता हूँ। और स्टेप नंबर थ्री में हम अपने रिव्यू आर्टिकल को प्रमोट करेंगे। तो हम यहाँ पर इन प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें एक प्रोडक्ट चूज़ करना है। तो प्रोडक्ट को चूज़ करने के लिए आप यहाँ पर किसी भी एफिलिएट नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप Clickbank हुआ, जेविजू हुआ, वोररी प्लस हुआ, अमेजोन डॉट कॉम हुआ। तो आपको एक एफिलिएट नेटवर्क के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं डिशो ट्वेंटी फोर का। तो मैंने डिशो ट्वेंटी फोर के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है और इसके मार्केट प्लेस को ओपन कर लिया है। अगर आपका डिशो ट्वेंटी फोर के ऊपर अकाउंट नहीं है तो पहले आपको अकाउंट क्रिएट करना है, उसके बाद इसके अंदर लॉगिन करना है, फिर इसके मार्केट प्लेस को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर इसके मार्केट प्लेस को ओपन करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे प्रोडक्ट्स आएंगे। अब आपको यहाँ पर एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेने वाले हैं। तो प्रोडक्ट का नाम क्या है, शुगर डिफेंडर। बेसिकली एक हेल्थ सप्लीमेंट है जो शुगर के पेशेंट्स को हेल्प करती है। तो सिंपली हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाले हैं। अगर आप अन्य प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हैं या कैटेगरी वाइज आप यहाँ पर प्रोडक्ट चूज़ करना चाहते हैं तो उसके भी ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। उसके अनुसार भी आप यहाँ पर प्रोडक्ट को चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपको अन्य कैटेगरीज के ऊपर वर्क करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है, डिजिटल प्रोडक्ट्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज मिल जाती हैं। अब आप यहाँ पर किसी भी कैटेगरी को चूज़ कर सकते हैं, उसके अंदर से प्रोडक्ट चूज़ कर सकते हैं और उसको आप प्रमोट कर सकते हैं। तो जिस भी प्रोडक्ट को आपको प्रमोट करना है सभी ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ से आपको प्रोडक्ट चूज़ करना है और प्रमोट करना स्टार्ट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसी प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाला हूँ। अगर मैं इस प्रोडक्ट को यहाँ पर प्रमोट करता हूँ तो आपको यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है कि आपको यहाँ पर पर सेल का वन थर्टी फोर डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। मान लो मैं यहाँ पर दिन की दस सेल भी निकलवा लेता हूँ तो ईजिली मैं यहाँ पर पर डे के थर्टीन हंड्रेड डॉलर तक को अर्न कर सकता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पर इस प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाला हूँ। एंड दोस्तों आप इस प्रोडक्ट के कार्ट कन्वर्जन को भी देख सकते हैं जो कि अराउंड फिफ्टीन परसेंट है। मीन्स बहुत ही कन्वर्टिंग प्रोडक्ट है। अगर आप इस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं डेफिनेटली आप यहाँ से अपनी पहली सेल निकलवा सकते हैं। एंड दोस्तों जैसे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो के अंदर रिकमेंड करता हूँ, जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करें तो प्रमोट करने से पहले आपको उस प्रोडक्ट के Sales page and effort support page को ज़रूर चेक करना है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि प्रोडक्ट किसके बारे में है और कैसे आपको उसको प्रमोट करना है। सबसे पहले हम यहाँ पर सेल्स पेज देख लेते हैं, प्रोडक्ट किसके बारे में बता रहा है। जैसे कि मैं सेल्स पेज इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि प्रोडक्ट किसके बारे में है, क्या-क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अवेलेबल है और कैसे आपको अपनी स्ट्रैटेजी बनानी है इस प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए। तो पहले आपको सेल्स पेज को चेक करना है, उसी के अनुसार ही आपको अपनी स्ट्रैटेजी को बना लेना है। और दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है सपोर्ट पेज का। इसके माध्यम से आपको रिसोर्सेज मिल जाते हैं जिनका यूज़ कर कर आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर कंट्री की इंफॉर्मेशन मिल जाती है, किस कंट्री से आपको मैक्सिमम ट्रैफिक लेके आना है, किस टाइप के डिवाइस को टारगेट करना है। आपको यहाँ पर बने बनाए इमेजेस मिल जाती हैं, बैनर्स मिल जाते हैं, ईमेल स्वैप मिल जाती है, किस कंट्री के अंदर शिप नहीं कर सकते उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, टर्म एंड कंडीशन की जानकारी मिल जाती है, जिनका यूज़ कर कर आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और इसी के अनुसार आप अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो sales page and support page को ज़रूर चेक करना है, उसी के बाद ही आपको अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करना है। एंड प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, प्रमोट नाउ इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने आपका एफर्ट लिंक आ जाएगा, यहाँ से आपको अपने एफर्ट लिंक को कॉपी करना है। अब इसी एफर्ट लिंक को हम आगे प्रमोट करेंगे। स्टेप नंबर टू में हम अपने प्रोडक्ट के लिए रिव्यूज़ आर्टिकल्स क्रिएट करने वाले हैं और रिव्यू आर्टिकल क्रिएट करने के भी आपको यहाँ पर तीन तरीके मिलते हैं। तो पहला तरीका तो ये होता है कि आपको पहले प्रोडक्ट को एनालाइज करना है, फिर खुद से ही आपको अपना आर्टिकल क्रिएट करना है। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आप बिल्कुल भी यहाँ पर आर्टिकल क्रिएट नहीं कर सकते हैं। आर्टिकल क्रिएट करना एक बहुत ही क्रिटिकल टास्क है, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। अगर आप बिगिनर हैं तो आप यहाँ पर अपने आर्टिकल्स नहीं बना सकते। उस केस में आप यहाँ पर तरीके नंबर दो को फॉलो कर सकते हैं। तरीके नंबर दो में आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर ai tools का यूज़ कर सकते हैं अपने रिव्यूज़ आर्टिकल्स क्रिएट करने के लिए। सिंपली आप यहाँ पर chat G P T, Hanuman dot A I, Bing dot A I, Poe dot com, Quora dot com, किसी भी ai tool का यूज़ कर लेना है और उसके माध्यम से आपको अपना रिव्यू आर्टिकल क्रिएट कर लेना है। पर इस टाइप के आर्टिकल्स के अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। दिक्कत यहाँ पर यह होती है, आपके आर्टिकल के अंदर एआई टच आ जाता है। अगर आपके आर्टिकल के अंदर एआई टच आ जाता है तो आपका आर्टिकल किसी भी वेबसाइट या किसी भी सर्च इंजन के ऊपर रैंक नहीं करता है। तो यहाँ पर भी आपको आर्टिकल बनाने का कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। तो इस केस में आप यहाँ पर तरीके नंबर तीन का यूज कर सकते हैं। तरीके नंबर तीन में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर अपने प्रोडक्ट के अनुसार वीडियोस फाइंड करेंगे, मीन्स रिव्यूज़ वीडियोस फाइंड करेंगे जो कि किसी ह्यूमन के द्वारा क्रिएट की गई होगी। उसको हम यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट के अंदर चेंज कर देंगे। सिंपली हम यहाँ पर रिव्यू वीडियो को फाइंड करेंगे और इसको हम आर्टिकल के अंदर चेंज कर देंगे।
इस टाइप के आर्टिकल के अंदर आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है? इस टाइप के आर्टिकल के अंदर आपको ह्यूमन टच मिलेगा, क्योंकि वीडियो बेसिकली एक ह्यूमन ने क्रिएट की है, तो उसने यहाँ पर अपने खुद के एलिमेंट्स दिए होंगे जो कि अब आर्टिकल के अंदर चेंज हो चुका है। मीन्स आपको यहाँ पर एक ऐसा आर्टिकल मिलेगा जिसके अंदर ह्यूमन टच होगा। अगर आप इस आर्टिकल का यूज़ करेंगे डेफिनेटली किसी भी सर्च इंजन या किसी भी वेबसाइट के ऊपर रैंक कर जाएगा। तो हम यहाँ पर इस मेथड का यूज़ करेंगे और इसी के अनुसार हम यहाँ पर अपने रिव्यूज़ आर्टिकल्स क्रिएट करेंगे। तो रिव्यू आर्टिकल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर रिव्यू वीडियो की आवश्यकता होगी। तो सिंपली मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं इस प्रोडक्ट के नेम को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद आपको आना है यूट्यूब के ऊपर एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना शुगर डिफेंडर और पीछे आपको टाइप कर देना रिव्यू, देन एंटर, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारी वीडियोस आ जाएंगी। अब आपको यहाँ पर सभी वीडियोस को ध्यान से सुनना है और ध्यान से एनालाइज करना है। आपको यहाँ पर यह चेक करना है किस वीडियो के अंदर अच्छी व मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन है और कौन से वीडियो यहाँ पर वैल्यूबल है। जो भी वीडियो यहाँ पर वैल्यूबल हो उसी को ही आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पर आपको वीडियो रिसर्च, वीडियो को सुनने पर ज़्यादा ध्यान देना है ताकि आपका आर्टिकल यहाँ पर क्वालिटी फॉर्म बने। अगर आप अपने आर्टिकल को क्वालिटी वाला बनाना चाहते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर बढ़िया वीडियो को फाइंड करना पड़ेगा। तो वीडियो सुनने के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देना है और वीडियो के किस किस वीडियो के अंदर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है उसको भी आपको यहाँ पर एनालाइज करना है। उसी के बाद ही आपका अच्छा आर्टिकल यहाँ पर क्रिएट होगा। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी वीडियो को चूज़ कर लें, उसके बाद अगेन आपको जाना गूगल के ऊपर एंड यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है क्रोम वेब स्टोर को। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको इस एक्सटेंशन को, जिसका नाम क्या है कीवर्ड एवरीवेयर, इसको आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ कीवर्ड एवरीवेयर, इसको मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया। उसके बाद आपको इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर लेना है और इसको एक्टिवेट कर लेना है। जैसे आप एक्सटेंशन को इंस्टॉल करेंगे और इसको एक्टिवेट करेंगे तो एक्सटेंशन कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को ओपन कर लेना है जिसको बेसिकली आप यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं, जिसका आप यहाँ पर रिव्यू वीडियो के रिव्यू आर्टिकल्स के अंदर चेंज करना चाहते हैं, उसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर अपनी वीडियो को ओपन करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन नज़र आएगा। तो यहाँ पर आपको क्या लिखा मिलेगा, summarise this video using ChatGPT, using Claude, using Gemini. Simply यहाँ पर ये क्या कहना चाहता है, यहाँ पर इस वीडियो को समराइज करेगा किसके माध्यम से, चैट जीपीटी के माध्यम से, क्लाउडी के माध्यम से, जेमिनी के माध्यम से। जिस भी ai tool के माध्यम से आप अपनी वीडियो को समराइज करना चाहते हैं उसको उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और आपकी वीडियो यहाँ पर समराइज हो जाएगी। कंडीशन यहाँ पर क्या है कि आपका यहाँ पर इन टूल्स के ऊपर अकाउंट होना चाहिए। अगर आपका इन टूल्स के ऊपर अकाउंट नहीं होगा तो आपके रिव्यू वीडियो या रिव्यू आर्टिकल्स यहाँ पर क्रिएट नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इन टूल्स के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है और आपका रिव्यू आर्टिकल यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा।
जैसे कि मेरा चैट जी जीपीटी के ऊपर अकाउंट है, तो सिंपली मैं यहाँ पर आऊँगा, यूज़ चैट जीपीटी, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो चैट जीपीटी यहाँ पर क्या करेगा, इस वीडियो के अंदर जितना भी कंटेंट बोला गया है सभी को यहाँ पर टेक्स्ट के फॉर्म में चेंज कर देगा, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर इसने क्या किया है, कंप्लीट वीडियो को टेक्स्ट के फॉर्म में चेंज कर दिया। देखो कितना ज़्यादा टेक्स्ट यहाँ पर इसने बना दिया। उसके बाद इसने यहाँ पर क्या किया है, इस टेक्स्ट को ढंग से एनालाइज किया है और इसको इसको यहाँ पर इसने समरी के फॉर्म में लिख दिया है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। कंटेंट कितना बड़ा है आप यहाँ पर देख सकते हैं और इस कंटेंट को इसने यहाँ पर टेन पॉइंट्स में ही चेंज कर दिया। पर यहाँ पर मेरा रिव्यू आर्टिकल नहीं क्रिएट हुआ है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट को देना है। जैसे मैं यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट को दूंगा तो मेरा रिव्यू आर्टिकल यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगा। और याद रखना है आपको यहाँ पर इसी प्रॉम्प्ट का यूज़ करना है, क्योंकि इसी प्रॉम्प्ट के माध्यम से आपका जो रिव्यू आर्टिकल बनेगा उसके अंदर ह्यूमन टच आएगा। मैंने यहाँ पर एक अच्छी सी प्रॉम्प्ट क्रिएट की है जो आपको यहाँ पर आपके आर्टिकल के अंदर ह्यूमन टच देती है। अगर आप इस आर्टिकल को किसी भी वेबसाइट के ऊपर यूज़ करोगे डेफिनेटली आपका आर्टिकल यहाँ पर रैंक करेगा। तो प्रॉम्प्ट के अंदर मैंने क्या लिखा है, write a article on above summary, it should look like written by a intermediate level writer with simple English vocabulary, write short sentence to increase the readability of reader, write in detail as possible minimum in thousand words. इस प्रकार से मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप कर दिया है एंड यहाँ पर इसने मुझे एक बेहतरीन सा रिव्यू आर्टिकल क्रिएट कर कर दे दिया। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपना रिव्यू आर्टिकल क्रिएट कर लेना है और उसके बाद आपको अपने रिव्यू आर्टिकल को जितना हो सके उतने आर्टिकल शेयरिंग वेबसाइट के ऊपर शेयर कर देना है। आपको बहुत सारी आर्टिकल शेयरिंग वेबसाइट्स मिल जाती हैं, जैसे कि आपको लिंक्डइन मिल जाती है, टम्बलर मिल जाता है, ब्लॉगर मिल जाता है, WordPress मिल जाता है, विक्स मिल जाता है, गूगल साइट्स मिल जाता है। बहुत सारी आर्टिकल शेयरिंग वेबसाइट मिल जाती है जहां पर आप अपने आर्टिकल्स को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा भी आप यहां पर यूट्यूब या गूगल के माध्यम से भी और भी आर्टिकल शेयरिंग वेबसाइट्स के बारे में जानकारी निकाल सकते हैं, जहां पर आप अपने रिव्यू आर्टिकल को शेयर कर सकते हैं एंड वहां से आप अपने आर्टिकल के ऊपर ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि इस वीडियो में मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ लिंक्डइन का, तो मैंने इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया। अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा राइट आर्टिकल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा इमेज अपलोड करने का, तो सिंपली आपको जाना है अपने सपोर्ट पेज के अंदर एंड यहाँ पर आपको बहुत सारी इमेजेस मिल जाती हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर दो इमेज मिल रही हैं, तो यहाँ से आपको एक इमेज को डाउनलोड कर लेना है जिसको आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। जैसे कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पर मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी इमेज को ऐड कर दिया है। अब आपको यहाँ पर टाइटल ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ से मैं टाइटल को कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर कंटेंट को कॉपी एंड पेस्ट करूँगा, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना complete article copy and paste कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एफर्ट लिंक ऐड कर देना है। तो जहाँ पर भी आपको यहाँ पर आपके प्रोडक्ट का नेम नज़र आता है, जैसे कि मुझे यहाँ पर प्रोडक्ट का नेम नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर मैं क्या कर दूँगा, एफर्ट लिंक ऐड कर दूँगा। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, ओके, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं जाऊँगा एंड यहाँ तक जाऊँगा मैं, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एफर्ट लिंक को ऐड कर दूँगा। तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, ऐसा एफर्ट लिंक को कॉपी करूँगा एंड दोबारा कर लेता हूँ उसको मैं कॉपी, थोड़ा सा ये ढंग से नहीं हो पा रहा है। हाँ, यहाँ पर इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इस प्रकार से अपना एफर्ट लिंक ऐड कर दूंगा, देन अप्लाई इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर देना है। इसके अलावा भी अगर आपको जहाँ पर भी नाम नज़र आ रहा है, जैसे कि मान लो मुझे यहाँ पर ये रहा, यहाँ पर भी नाम नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर भी मैं अपना एफर्ट लिंक ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं कॉपी करूँगा एंड यहाँ पर मैं अपना एफर्ट लिंक ऐड कर दूँगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर देना है और कंप्लीट आर्टिकल आपको यहाँ पर बना लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करना है, चार से लेकर पाँच हैशटैग को डाल देना है, देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने आर्टिकल को पब्लिश कर देना है। अब मैं आपको यहाँ पर दूसरी वेबसाइट बताऊंगा जिसके ऊपर भी आप अपने आर्टिकल को शेयर कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट का नाम है जस्ट पेस्ट डॉट कॉम। ये भी एक आर्टिकल शेयरिंग की वेबसाइट है जिसके ऊपर भी आप अपने आर्टिकल को शेयर कर सकते हैं। तो इसके ऊपर भी हम अपने आर्टिकल को शेयर करेंगे। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं कंटेंट कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर मैं अपने टाइटल को कॉपी एंड पेस्ट करने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, ओके, एंड यहाँ से मैं इसके टाइटल कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। लिंक के माध्यम से आप यहाँ पर अगेन अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं ऐड करके दिखा देता हूँ आपको, तो यहाँ मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। अगेन यहाँ पर जाएंगे, एफर्ट लिंक को कॉपी करेंगे एंड इसको इसके माध्यम से हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी इमेज को अपलोड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं अपनी इमेज को अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको अपने पेज का नेम दे देना है, ठीक है। उस फाइनली अब आपको यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ पर आ जाना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, ऐड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर क्या कर देना है, यहाँ पर आपको अपना आर्टिकल शेयर कर देना है और पब्लिश के माध्यम से भी आप यहाँ पर अपने आर्टिकल को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर इनके प्रीमियम प्लान को यूज़ करना है, मीन्स आप यहाँ पर चाहते हैं कि आपका आर्टिकल यहाँ पर इंस्टेंट वे में ही रैंक कर जाए, तो उस केस में आप यहाँ पर इनके प्रीमियम प्लान को भी यूज कर सकते हैं। अगर आप इनके फ्री प्लान को यूज़ करना चाहते हैं तो उस केस में तो मैंने आपको बता दिया है, सिंपली आपको यहाँ पर ये जो चेकबुक है इसको कर देना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है और आर्टिकल आपका यहाँ पर रैंक हो जाएगा।
पर फ्री में आपको यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा और प्रीमियम में आपका आर्टिकल यहाँ पर इंस्टेंटली रैंक हो जाएगा। अब आपकी यहाँ पर चॉइस है कि आप किस तरीके से यहाँ पर अपने आर्टिकल को रैंक करवाना चाहते हैं। और दूसरा मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ, अगर आप गूगल के माध्यम से ट्रैफिक ड्राइव करना चाहते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च करना पड़ेगा और आपको यहाँ पर लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड फाइंड करना पड़ेगा जिसके ऊपर आप अपने आर्टिकल को रैंक करवा सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर रिव्यू आर्टिकल क्रिएट किया है, तो मुझे पहले यहाँ पर यह चेक करना पड़ेगा कि शुगर डिफेंडर यहाँ पर लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड है या नहीं है। अगर ये लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड नहीं होगा तो मेरा आर्टिकल कभी भी यहाँ पर रैंक नहीं करेगा। तो उस केस में मुझे यहाँ पर लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड फाइंड करना पड़ेगा और उसी के अनुसार मुझे यहाँ पर अपना रिव्यू आर्टिकल क्रिएट करना पड़ेगा ताकि मैं अपने आर्टिकल को गूगल के ऊपर रैंक करवा सकूँ। ध्यान रखना है, जब भी गूगल से ट्रैफिक लाना चाहते हैं उस केस में आपको यहाँ पर ये ध्यान देना है कि आपका कीवर्ड यहाँ पर लो कॉम्पिटिशन का होना चाहिए। अगर आपका कीवर्ड यहाँ पर लो कॉम्पिटिशन का नहीं होगा तो आप कभी भी गूगल के ऊपर रैंक नहीं करेंगे और कभी भी आप यहाँ पर ट्रैफिक ड्राइव नहीं कर पाएंगे। तो पहले आपको कीवर्ड रिसर्च करना सीखना है, उसी के बाद ही आपके मेथड्स यहाँ पर सफल होंगे। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ आया होगा। अगर आपको आज का मेथड समझ आया है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें एंड कम से कम इस वीडियो को हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम शेयर कर पाएँ।